तो इस सिलेबस में कुछ छूटा नहीं है। और यूपी पीसीएस जब या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जब किसी परीक्षा को कराता है तो उस परीक्षा का अपना एक स्टैंडर्ड होता है। यहाँ प्रश्नों की प्रवृत्ति से लेके जो आपका पाठ्यक्रम है वो स्तरीय है, यहाँ पे परीक्षा पूछे जाने की प्रवृत्ति स्तरीय है, ये कोई वनडे एग्जाम नहीं है। लोक सेवा आयोग की एक खास बात है कि वह परीक्षा नियमित तौर पर कराता है, नियमित तौर पर आपका रिजल्ट देता है और आप लोगों को नियमित तौर पर नियुक्ति देता है। तो लोक सेवा आयोग के साथ कोई ऐसी दिक्कत नहीं है कि यहाँ पे लेट लतीफी है। अगर मैं आपसे कह रहा हूँ कि दिसंबर में परीक्षा संभावित है तो दिसंबर में परीक्षा होगी। अब अगर हम लोग 26-27 तारीख से पढ़ाई शुरू करते हैं तो लगभग पांच माह का समय आपके पास है। पांच माह को अगर हम 30 से गुणा करें तो लगभग 150 दिन आपके पास है और इन 150 दिनों में आपको इन सभी विषयों को पढ़ना है, इन सभी विषयों की तैयारी करनी है और इन सभी विषयों की तैयारी के साथ आपको इसको तैयार करना है ताकि इसको आप इस प्रकार से तैयार कर सके कि इस बार खंड शिक्षा अधिकारी बनने से आपको कोई रोक ना सके। क्योंकि अगर आप हम पांच महीने का समय नहीं देंगे तो शायद हम परीक्षा की बेहतर तैयारी आपको ना कर पाए। क्योंकि परीक्षा की विशेषताओं में आप समझ लीजिए, इस कोर्स की विशेषताओं में समझ लीजिए कि पांच माह तो हमारे पढ़ाने के हैं, एक वर्ष की हम आपको वैधता देंगे, एक वर्ष की कोर्स की वैधता है। इन पांच माह में हम आपको क्या-क्या देने चल रहे हैं, हम आपको 50 प्लस मॉक टेस्ट देंगे, डेली 6 से 7 घंटे की लाइव क्लासेस देंगे, एक स्तरीय टेस्ट सीरीज देंगे, सारा प्रिंटेड मटेरियल हम आपको लिखित देंगे, आपको कोई नोट्स नहीं बनाना है, बल्कि हमारे अध्यापकों द्वारा नोट्स आपको दिया जाएगा। हम संपूर्ण फॉर्मेटिंग देंगे, कैसे फॉर्मेटिंग आपको करनी है मेंस के पेपर की, प्री कम मेंस को पहले दिन से साथ लेके चलेंगे। फॉर्मेटिंग के बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो लास्ट में हम आपको डाउट सेशन मैराथन रिवीजन देंगे, चैप्टर वाइज प्रैक्टिस देंगे। इतना सब कुछ प्लस 600 घंटे की लाइव कक्षाएं, इतना कराने के लिए हमको पांच माह की जरूरत है। तो अब हमारे पास भी समय नहीं है अगर हम गुणवत्तापूर्ण तरीके से पढ़ाएं, और आपको भी बाद में इतना समय नहीं मिल पाएगा कि आप इसको पूरी तरीके से पढ़ सकें। तो देखिए, अगर आपको इसकी पढ़ाई लिखाई गंभीरता से शुरू करनी है तो आपके पास कम ही समय है, आपको इसकी पढ़ाई लिखाई को शुरू करना चाहिए।